Hello friends, good morning. CPC का जो सेक्शन नंबर 11 है, यानी ResJudicata यानी प्रांग न्याय या फिर पूर्व न्याय, उसके जो एक्सप्लेनेशन मैं आप लोगों को करवा रही थी उसमें मैंने बहुत डिले कर दिया है, बहुत देर कर दी है। वो इसलिए क्योंकि बाकी के जो एक्सप्लेनेशंस हैं, मतलब लास्ट के जो दो बचे हुए हैं, उसको जो है एग्जाम्पल से समझाना पड़ेगा और उसमें कुछ ऐसे वर्ड्स यूज़ भी हुए हैं जिसका मतलब आपको पहले से पता होना चाहिए, तो ही आपको वो एक्सप्लेनेशन समझ में आएंगे। टोटल एट एक्सप्लेनेशंस हैं जिसमें मैंने आपको सिक्स एक्सप्लेनेशंस करवा दिए हैं। आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट पे जाके मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। अब जो अगली एक्सप्लेनेशन है नंबर सेवन, उसके लिए उसको पढ़ने के पहले आपको कुछ वर्ड्स हैं, कुछ सेक्शंस हैं, कुछ ऑर्डर्स हैं जो कि आपके माइंड में पहले ही होने चाहिए ताकि वो एक्सप्लेनेशन नंबर सेवन जो है आपको पूरी तरह समझ में आ जाए। तो वो जो एक्सप्लेनेशन है यानी कि नंबर सेवन, वो डिक्री के एग्जीक्यूशन से रिलेटेड है कि डिक्री के एग्जीक्यूशन पर कैसे ResJudicata एप्लीकेबल है और कैसे आपको एग्जीक्यूशन करवाने से रोका जाएगा और कब रोका जाएगा, कब आपके ऊपर प्रांग न्याय का जो नियम है वो लागू हो जाएगा। सबसे पहले अब समझिए डिक्री का निष्पादन होता क्या है, डिक्री का निष्पादन कैसे होता है और वो क्या चीज़ होती है जो डिक्री के निष्पादन निष्पादन कहलाती है। तो यहाँ पर मैंने लिखा है कि ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा किसी वाद के परिणाम को प्रवर्तित कराया जाता है। अब इस इस जो यहाँ तक की जो पूर्ण विराम है इसको पहले हम समझ लेते हैं कि जैसे किसी वाद में कोई डिक्री हुई, अब उससे जो परिणाम निकलेगा उसको लागू करवा दिया जाएगा। परिणाम क्या निकला, मान लीजिए कोई आ, मनी की रिकवरी के लिए कोई केस हुआ है और मनी की रिकवरी का जो डिक्री होल्डर है उसके फेवर में हो जाती है, यानी वो वादी जो है ये मामला जो है अपने पक्ष में जीत जाता है और मनी की रिकवरी की डिक्री उसको मिल जाती है। अब सिर्फ इतना कह देने से ही कि डिक्री उसके फेवर में हो गई है, वो मनी तो उसको नहीं मिल जाएगी ना। उस मनी को हासिल यानी उस पैसे को हासिल करने के लिए उसे उस डिक्री का एग्जीक्यूशन करवाना होगा कोर्ट में, अगर उसे नहीं मिलती है। वैसे तो जनरली होता तो यही है, होना भी यही चाहिए कि अगर किसी के फेवर में डिक्री हो गई है तो उसका जो अधिकार है वो उसे मिल जाना चाहिए, लेकिन कभी-कभी जब इसमें देरी होती है या लेट होती है तो फिर उसका आपको एग्जीक्यूशन करवाना पड़ता है कोर्ट से ही। और ये एग्जीक्यूशन का प्रोसेस भी कोई वो नहीं है कि ये rarest of the rare case वाला प्रोसेस है, ये भी मतलब चलन में है, ये होता ही है।
तो मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि अगर डिग्री किसी डिग्री होल्डर के फेवर में हो जाती है तो फिर उस अधिकार को हासिल करने के लिए उसे अपने अधिकार को प्रवर्तित कराना पड़ता है और ये अधिकार प्रवर्तित कराना यानी अपनी मनी को हासिल कर लेना ही कहलाता है डिक्री का निष्पादन यानी Audition Of Decree. अब यहाँ पे एक और है, अन्य शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि डिक्री का निष्पादन एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से न्यायालय द्वारा पारित डिक्री को प्रवर्तित कराया जाता है और डिक्रीधारी व्यक्ति डिक्री द्वारा प्रदत्त अधिकार को वास्तव में पाने का अधिकारी हो जाता है। अभी जो मैंने आपको मनी की रिकवरी का एग्जाम्पल दिया, ये वही है कि सिर्फ इतना कर लेने से ही अधिकार नहीं मिल जाता है कहीं-कहीं, तब आपको डिक्री का एग्जीक्यूशन कराना पड़ता है, यानी मनी की रिकवरी आपको वास्तव में हो गई है, वो पैसे आपको वास्तव में हासिल हो गए हैं, इसके लिए आपको एफर्ट करना पड़ता है और वही है आपका एफर्ट यहाँ पर डिक्री का निष्पादन यानी Audition Of Decree. तो अब जब हम समझेंगे एक्सप्लेनेशन नंबर सेवन CPC का, तो उसके पहले आपको ये समझ लेना है कि Audition Of Decree होता क्या है, उसके बाद ही आपको सेवन नंबर समझ में आएगा। और मैं ये हर वीडियो, हर लेक्चर में जब से मैंने ये एक्सप्लेनेशंस वाले वीडियो स्टार्ट किए हैं, वो मैंने आपको बोला है कि आप रेस सबजुडाइस, रेस सबजुकेट, ResJudicata दोनों ही पहले आप पढ़ लीजिए, क्योंकि जब तक आप का ये दोनों क्लियर नहीं होता है ना, तब तक आपको एक्सप्लेनेशन समझ में नहीं आने वाली है। और दूसरी बात मैं ये आपको बता दूँ कि जो तीन एक्ट्स हमारे चेंज हुए हैं, IPC, CrPC, evidence act, तो कुछ-कुछ आप देख रहे होंगे कि, अ, नए एक्ट्स के साथ-साथ आपको पुराने एक्ट्स भी एग्जाम में पूछे जाने हैं, लेकिन वहाँ पर आप इस चीज़ के लिए क्लियर रहिए कि CPC में कोई अमेंडमेंट नहीं हुआ है, कोई चेंजेस नहीं हुए हैं, CPC जो था वही है। तो आप सबसे पहले CPC को प्रिपेयर कर लीजिए, क्योंकि one of the toughest subject, अ, मुझे लगता है कि ये है और, अ, इस पर आपकी अच्छी कमांड होनी चाहिए। प्री हो, मेंस हो, इंटरव्यू हो या फिर कोर्ट का प्रैक्टिकल हो, कुछ भी हो, तो आप नए एक्ट्स पुराने एक्ट्स के चक्कर में नहीं पढ़ के आप अपना सबसे पहले जो एक्ट आपके सामने है उसको प्रिपेयर कर लीजिए। तो उसमें CPC आपके सामने है, उसको तैयार करिए। और अब हम देखते हैं, जब हमने देख लिया कि डिक्री का निष्पादन होता क्या है, तो अब इसके साथ साथ में कुछ सेक्शंस हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। जैसे कि मान लीजिए डिक्री की परिभाषा हमें मिलती है सेक्शन टू के टू में। उसके बाद डिक्री होल्डर की डेफिनेशन आप देखते हैं सेक्शन टू के थ्री में। उसके बाद Audition Of Decree आप देखेंगे सेक्शन थर्टी सिक्स से लेके सेक्शन सेवेंटी फोर तक पूरा प्रोसीजर है। उसके बाद Audition Of Decree का जो, अ, अ, प्रैक्टिकल जो है, यानी कोर्ट में आपको जो प्रवर्तन कराने का जो नियम है वो आपको ऑर्डर ट्वेंटी वन में मिलेगा। और ऑर्डर ट्वेंटी वन में टोटल रूल्स हैं आपके वन ज़ीरो सिक्स रूल्स, और ये एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है कि टोटल किस, कितने रूल्स हैं ट्वेंटी वन में या ऐसा कौन सा ऑर्डर है जिसमें सबसे ज़्यादा रूल्स दिए गए हैं। तो आज का वीडियो मैं इसी पर एंड करती हूँ। मुझे सिर्फ इतना बताना था कि Execution Of Decree होता क्या है, ताकि जो एक्सप्लेनेशन नंबर सेवन है सेक्शन इलेवन का, वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। मिलते हैं जल्दी ही आपके साथ में एक्सप्लेनेशन नंबर सेवन के साथ।